नमस्कार बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्षा 6 का विश्य हिंदी पाठ 3 शिवाजी का सच्चा स्वरु पार्ट दो हम बाद में पढ़ेंगे आज हम पढ़ेंगे पार्ट तीन सिवाजी का सच्चा स्वरू आपको पता है ना शिवाजी कौन थे छत्रपती शिवाजी अब देखो ये जो पार्ट है वो किसने लिखा है सेट गोविन दास ने उनका जन्म हुआ था 1896 में और उनकी मित्री हुई थी 1974 में देखो सेट गोविन दास का जन्म जबलपूर मध्यप्रदेश में हुआ था सेट गोविन दास का जन्म कहा हुआ था जबलपूर मध्यप्रदेश में इनका परिचय पढ़ रहे हैं लेखक का वे हिंदी साहित्य सम्मिलन प्रयाग के अध्यक्ष रह चुके है वो हिंदी साहित्य क्या है प्रयाग जो थे वहाँ पर है ना उसके अध्यक्ष बने हुए हैं वे भारतिय संसत के वरिष्टम सदस्य रहे कौन सेट गुविंदास इनकी गर्णा हिंदी के गिने चुने श रेष नातक कारों में हैं इन्होंने अपने नातकों में विविद युगो और परिस्थित्यों की कथा वस्तु ली है शशीगुप, कर्तविया, हर्ष और प्रकाश उनके प्रमुक नातक ए इनके नातकों पर भारत की प्राचिर नातक प्रस्तुत एकांकी में शिवाजी के प्रमानिक चरित्र का परिजय यहां पर शिवाजी के चरित्र के बेशय में बताया गया इस पार्ट में वे पर स्त्री को अपनी माता तुल्य मानते थे वे हर स्त्री को पर मत्तब जो पराई स्त्री है उसको अपनी माता के समान तुल्य म पात्र अब यहां पर आपको पात्र दिये जैसे शिवाजी प्रसिद मराठा वीर आप सभी जानते शिवाजी के बारे में मोरेपंत पिंगले उनका पेश्वा आबाजी सोन्देव शिवाजी का एक सेना पती जिनका नाम था आबाजी सोन्देव जगे का नाम है राजगड दुर्ग का एक दालन समय सन 1648 इसवी संद्या मतलब शाम दाइने और दालन का कुछ हिस्सा दिखाई देता है दाइने मतलब आपके दाइन हाथ की तरफ दालान की छत पत्थर के खंबों पर होती है आपने देखा जो दालान जो होते हैं आपने किले समझ रखे ना उनके आपने देखे जो छत होती है वो खंबे पर होती है उसके प तरफ दूर तक गड़ की सफील और कुछ बूर्ज दिख पड़े हैं दिख देखो यह दिखाई देते हैं मतलब यह देखो यहां पर छोटी की मातर आएगी आपके ठीके दिख पड़ते हैं बाई तरफ सहार्दिक परवत माला की शिखरा वली दरश्टि गोचर होती है अब यह क्या बोल रहे हैं बाई तरफ यहां पर परवतों की माला मतलब एक परवत पर दूसरी परवत तीसरे परवत उसके शिखर दिखाई देते हैं कुछ शिखरों की ओड से सूर्य अस्थ हो र मैदान में एक उचे स्थम पर भगवे रंग का मराठा जंडा फेरा था आपने देखान किले पर हमेशा जो जिसका होता है उसका इस तरह का जंडा फेरा रहा था दालान में जाजम बिचि हुई थी उस पर किम खाम की गद्धी पर मनसत के सारे शिवाजी विरासन में किसी वि दक्षक होता है बच्चों बोडिगार्ट जो होता है वो तो ठीक है बाई और से मोरपंत पिंगले का प्रवेश पौन थे जो उनके पेश्वा थे मोरेपंत अधेड अवस्ता में गेवे रंग का उचे पूरा वेक्ती था वो क्या थे अधेड अवस्ता के ते गेवे अब मोरपंत अभी वादन कर गए श्रीमंत सरकार है ना जैसे वो जैसे दरबार में या कक्ष में प्रवेश करते तो बोलते ना तो बोलते उनके लिए वो सरकार थे सैनापती आबाजी सोन देव कल्यान प्रांत को जीत वहां का सारा खजाना लूट कर आये हैं फिर उन्होंने कहा कि जो हमारे सैनापती थे हमने देखा था ना कौन थे आबाजी सोन देव वो कल्यान प्रांत को जीत कर आये हैं और वहां का पूरा खजाना लेकर आये हैं शि शुप संदेश लाए मतलब बड़े खुशी की खबर लाए हो आबाजी सोंदेव है कहा है हमारे सेनापती आबाजी सोंदेव मोरेपन विरासन में बैट कर श्रीमंत की सेवा में अभी उपस्तित हो रहा है आपकी सेवा में वो अभी यहां पर आ रहे हैं कुछ देर निसब्दता श्रीमंत की सेवा जी और मोरेपन दोनों उस सुकता से बाई और देखते हैं निसब्दता मतलब ऐसे के ऐसे बैट कर श्रीमंत की सेवा जी और बाई और से आता हुआ दिखाए देता वो उनके बाई तरफ से आ रहा था उसके पीछे कुलियों का बड़ा भारी जुन्ड था कुलियों मतलब पता है न जो सामान उठाते हैं अपने रेलबर स्टेशन पर देखे होंगे उनको आँ कुली कहते हैं जुन्ड था मतलब पहुत सारे थे हर कुली के सिर पर एक भारी टोकरा था टोकरा पता है आपको कैसा होता है इसे टोकरा होता है न वो टोकरा हर के कुली के उपर था उनके पीछे एक पालकी थी पालकी बंद थी और साथ में क्या थी एक पालकी थी आपने देखा न पालकी मे अधेड अवस्ता का उचा पुरा मनुश्य था वेशबुशा मोरेपंत के सदर्श्य थी मतलब जैसी वो पेश्वा की थी वैसी के वैसी आबाजी सोन देव दालन में आका शिवाजी को अभिवाधन कहता है मतलब नमसकार कहता है श्रीमन सरकार कहता है कुलियों का जुन और पाल की दोनों दालान के बाहर रुख जाती है शिवाजी बैठो आबाजी कल्यान विजय पर तुमें बधाई हो बैठो आबाजी तुमारा कल्यान हो इस विजय पर तुमें मैं बधाई देता हूँ मोरे पंथ बैठते हुए बदाई है श्रीमन सरकार को शिवा जी कहो पैदल माल्वियों से अधिक वीर्ता दिखाई या हैट कारियों ने अब बोर रहें कि पैदल चलने वाले जो हमारे सैनिक थे उन्हों ने या जो हैट कारी थे उन्हों ने आबा जी ने कहा दोनों ने ही श्रीमन सरकार मतलग घुडों पर हाथी पर सवार ने भी उतनी वीरता दिखाई जित्ती पैदल चलने वालों ने फिर शिवा जी और गुर सवारों में भी वार गीरों ने या शिले दारों ने आबा जी ने कहा दोनों ने शिवा जी सेना के अधिपती कैसे रहे आबा जी पैदल के अधिपती नायक हवलदार जुमालदार और कर हजारी तथा गुर सवारों के अधिपती हवलदार जुमालदार और सुवेदार सभी का काम प्रशशनी रहा सीमन सरकार बोले इनके जो पती थे तो उन्होंने कहा के उनका काम बहुत अच्छा है ठीक है उन्होंने बहुत अच्छा काम किया शिवा जी कुलियों की और देखकर मुस्कुराते उन्होंने कुलियों की और देखा और हसे कल्यान का खजाना भी लूट आए बहुत माल मिला बुले कल्यान का खजाना ल पर उटा और इतना सारा खजाना मिला हो ऐसा नहीं था चांदी सोना जवारात ना जाने क्या क्या मिला मैं तो समस्ता हूं श्रीमन केवल दक्षिन की नहीं उत्तर की भी विजय पर इस संपता से हो सकेगी शिवाजी कुल्यों के पीछे पालकी को देख कर और उस पालकी में क् इस विजय का सबसे बड़ा तौफा है शिवाजी ने कहा उस्प्ता से आबाजी क्यों देखा उस्प्ता मतलब बड़ी खुशी से कहा अर्थार्थ मतलब क्या आबाजी श्रीमन कल्यान के सुभेदार अहमत की पुत्रवदु के सौंधरिये का व्रत कोई नहीं जानता उसे ही श्रीमंत की सेवा के लिए बंदी करके लाया हूँ बोले ये क्या है एहमत की पुत्रवदू है ठीके उसका व्रत मतलब वो इतनी अच्छी है न तो मैं उसको यहाँ पर लाया शिवाजी की सारी प्रसंता एक एक लुक दो गए उनकी खुशी उनके चेहरे से चली गए उनकी ब्रकूटी चड़ गई ब्रकूटी मत आपने देखा है न आखों के उपर ऐसा होता है वो उन्होंने उपर चड़ाई और नीचे का होट उपर के दांतों के नीचे उनको गुसा आया आबाजी सोन्देव शिवाजी की परिवर्तित मुद्रा मतलब उनका जो ये हावभाव था देखकर घबराग जाते हैं मोरे पंद एक टक शिवाजी की और देखते हैं कुछ सर नीसबत रहते हैं देखो दिखाई दे रहा है ये पालकी में वो पुत्रवदू थी उनकी ये ना ये शिवाजी रावए और ये क्या है उनकी आबाजी सिवाजी भोराय हुए स्वर में मतलब कुस्से स्वर में पालकी को तत्काल भीतर ले आओ आबाजी सोनदेव जल्दी से दालान के बाहर जाता है शिवाजी एक टक पालकी के और देखते हैं और मोरेपन शिवाजी की तरफ शिवाजी पालकी को देखते हैं मोरपन उनको देखते हैं ठीके तरफ कुछ ही श्रणों में पालकी दालान में आती है ज्यों ही पालकी दालान में रखी जाती है त्यों ही शिवाजी जल्दी से पालकी के निकट पौशते हैं अब ये क्या बोल रहे कि ज्यों ही पालकी दालान में रखते हैं वैसे ही शिवाजी पालकी के निकट पहुशते हैं, मोरेपन शिवाजी के पीछे पीछे जाते हैं, शिवाजी आबाजी सोंदेव से, खोल दो पालकी आबाजी, शिवाजी कहते हैं, आबाजी सोंदेव खोलो पालकी, आबाजी पालकी के दर्वाजे खोलते हैं, देखो फुषा मुगल स्रीयों के सदर्षति वो मुगल थी इसलिए शीवा जी एहमद की पुत्र वद्धू से मां शीवा अपने सिपहल सार कि इस मनाम कुल हरकत पर आपसे मुआफी चाहता है उसने उनको क्या कहा मा क्या कहा कि मेरा जो सिपाई है उसने ये जो हरकत कि ये जो गलती किये उसके लिए मैं आपसे मुआफी मतलब मैं आपसे शमा मांगता हूँ कैसी अजीव गरीब खुबसूरती आपकी कैसी अच्छी अजीव गरीब खुबसूरती है आपको देखकर मेरे दिल में सिर्फ एक बात उठ रही है कही मेरी मा मैं आपकी सी खुबसूरती होती तो मैं भी बदसूरत वो बोल रहा है कि आप जितनी सुन्दर होती मेरी मा सुंदर होती तो मैं भी बच्छुरत न होकर एक खुबचुरत शक्स होता मा आपकी खुबचुरती को मैं सिर्फ एक काम में ला सकता हूँ उसका हिंदुविदी से पूझन करूँ, उसमें इस्लामी तरीके से इबादत करूँ आपकी जो खुबसूरती है मैं उसका एक ही काम कर सकता या तो मैं आपकी हिंदु धर में पूजा करू या इसलाम में इबादत करू उन्होंने उनको क्या माना था बच्चो अपनी मा आप जरा भी परेशा ना हो मा आपको आराम इस्जत हिफाजत और खबरदारी के साथ आप को आपके शोहर के पास वापस पहुचा दिया जाएगा बिना देरी के फोरण आबाजी को घूम कर आबाजी तुमने ऐसा काम किया है कदाचि शमा नहीं किया जा सकता तुमने इतना खराब काम किया है कि मैं तुम्हें शमा नहीं कर सकता शिवा को जानते हुए भी तुमार प्लेटा शाहस ऐसा ग्रणित कार्य करने के लिए कैसा हो, वो बोले तुमको पता है मैं कैसा हूँ, फिर भी तुमने मुझे लच्चीत करे ऐसा काम किया, शिवा ने आज परियंद किसी मस्जित की दिवार में बाल बराबर भी दरार ना आने दिये, वोले मैंने कभी हिंदु मुस्लिम में ऐसा नहीं किया ना मैंने मस्जित में वो किया शिवा को यदि कई कुरान की पुस्तक मिली तो उसने उसे सिर में ठीके तुमने बराबर दरान ना ने दी शिवा को यदि कई कुरान की पुस्तक मिली तो उसने उसे सिर पर चड़ाया बोले मुझे कई भी कुरान की पुस्तक मिली तो मैंने उसको सिर्फ पर रखा ये मैंने कभी भी हए ना हिंदू मुस्लिम में ऐसा नहीं किया उसको मैंने एक पन्ले को की शति मतलब उसको हानी नहीं पहुचाई बिना मौलवी सहाब के सेवा में भेज दी हिंदू होते हुए भी शिवा के लिए इसलाम धर्म भी आधरनियत है वो हिंदू होते हुए भी धर्म के प्रती आधरनियत है इसलाम धर्मों चाहे कोई भी धर्मों तबी तो पाट के परिचाय में हमने पढ़ा था ना कि वो सर्व धर्म को संभाव से देखते थे एकी भाव से देखते थे इसलाम के पवित्र स्थान उनके पवित्र गंद सम्मान की वस्तुए जैसे हमारी मंदिर किये शिवा हिंदू और मुसल्मान प्रजा में कोई भेद नहीं समझते थे अरे उसकी सेना में मुसलिम सैनिक तक थे उनकी सेना में खुद मुसलिम सैनिक थे वदेश मे हिंदू राज्य ही नहीं सच्चे स्वराजी की स्थापना करना चाहते थे आततियों से सत्ता का अभरन कर उदार नेताओं के हाथों में अधिकार देना चाहते थे फिर परस्त्री को हर एक के लिए माता के समान है जो अधिकार प्राप्त जन है जो सरदार है या राजा है उन्हें उन्हें तो इस सम्बन में विवेक सबसे अधिक विवेक रखना आवशक है आभा जी कुछ रुकर क्या तुम मेरी परीक्षा लेना चाहते थे इसलिए तो तुमने यह क्रतिय नहीं की है शिवा ने लड़ाई जगड़े या लूट पाट क्या वेक्तितव सुखो के लिए कर रहा है क्या स्वयम चैन उठाना उसका उद्देश्य है तब तब तो यह रक तब तो हमारे जीवन में हमारी विजय से हमारी पराजय कदिक अधीक श्रेय कर है ये सब कौन कहते हैं आबाजी मोरपन से आहा पेश्वा यह यह मेरे एक सैना पती ने क्या कर डाला लज्जा से मेरा सर आज प्रत्वी में भी नहीं पाताल में भी घुसा जा रहा है बोले मेरे सैना पती ने ये क्या कर दिया ऐसा वो मोरपन से कहते हैं इस पाप का न जाने मुझे कैसा कैसा प्राइशित करना पड़ेगा पेश्वा इस समय मैं तो केवल एक गोशना करता हूँ भविश्य में अगर कोई ऐसा कार्य करेगा तो उसका सीर उसी समय धर से जुदा कर दिया जाएगा पेश्वा ने क्या निश्य किया एक गोशना की कि जैसा आबाजी ने किया है क्या किया है किसी भी पराइश्ट्री को पकड़ कर लाएं ऐसा कोई कार्य करेगा तो उसका सर्धर से अलग कर दिया जाएगा तो बच्चों पाठ के आधर पर आपको मानते थे वो कभी हिंदू मुसल्मान में भेद नहीं मानते थे तो बच्चो हमें भी कभी भी हिंदू मुसल्मान में भेद नहीं मानना जाए सबको समान रूप से सबके साथ हमें क्या करना चाहिए वहवार करना चाहिए आया बच्चो समझ में और इसका अभ्यास आपको क्य करना है अपनी कॉपी में करना है धन्यवाद बच्चो